जहाँ एक और जी ट्वेंटी की तैयारियों के तहत शहर को सुंदर बनाया जा रहा है, वहीं मनपा प्रशासन द्वारा रास्तों के किनारे लगाए जाने वाले अतिक्रमणों का भी सफाया किया जा रहा है। ऐसे ही एक कार्रवाई सेमिनरी हिल्स परिसर में वॉकर्स रोड पर देखने को मिली, जहां 40 वर्षीय राजेश जायसवाल, जो कि यहां गन्ने के रस का ठेला लगाया करते थे, उनकी दुकान को हटाकर अतिक्रमण कार्रवाई की गई। मनपा प्रशासन की इस कार्रवाई से नाराज गन्ने के जूस के विक्रेता राजेश जायसवाल का कहना है कि जब उन्होंने प्रशासन के अधिकारियों से विनती की कि उनके सामान को व्यर्थ ना किया जाए, तो उन्होंने इस पर राजेश की बात सुनते हुए उन्हें आश्वासन दिया और जोन में आने के लिए कहा, पर जोन में दिन भर गुजारने के बाद भी कोई सुनवाई नहीं की गई और ना ही राजेश को उसका माल वापस दिया गया। बताया जा रहा है कि रात के समय अधिकारियों ने गाड़ी में राजेश का सामान भरा और उसे लाकर कचरा घर खदान में फेंक दिया गया।
मेरा गन्ना का रखा था वहाँ पे, मेरा गन्ना वहाँ रखा था, कंपाउंड के अंदर रखा था। उन्होंने लेबर बुलाए और मशीन में डलवा के मेरा ट्रक ट्रक में डलवाए और मैंने उनको रिस्पेक्ट किया, पैर पड़ा, मैंने बोला सर मेरा माल मत डालिए, ये सूख जाएगा, ख़राब हो जाएगा, जो फाइन आप डालेंगे मैं उसको फाइन भरने को तैयार हूँ और फाइन डाल के मैं माल उठा लाऊंगा। उन्होंने मेरे को आश्वासन दिए, बोले मैं ठीक है, मैं जून में आना, मैं वहाँ तुम्हारा माल दे दूँगा। फिर उन्होंने मेरे को गोल गोल घुमाए, जिला गए, जिला के जाने के बाद फुटारा तालाब में आए, वहाँ बैठे थे। साढ़े आठ बज गया हमारे को बैठा के रखे थे। फिर बारिश चालू हो गया तो मैं गीला हो रहा था, तो वहाँ टपरी थी, वहाँ रुक गया। रुकने के बाद फिर वहाँ वो उन्होंने बारिश में गाड़ी निकाले, वहाँ से लेके आए और ये कचरा का घर जो है, ये खदान के जगह में, गड्ढे में, यहाँ पे पूरा माल हमारा गन्ना जो है तो पलटाए ट्रक से, और पलटाने के बाद उसमें हमारे मट्टी का मट्टी डलवा दिए। उसके ऊपर हमसे दो हज़ार रुपये की मांग करे थे, वो हमारे पास रिकॉर्डिंग है। और उन्होंने बोले मेरे को कि अगर तुमने पैसे नहीं दिया तो मैं तेरा माल दबा दूंगा। फिर वो उन्होंने मेरे पैसे नहीं दे पाया, मैंने वो हिसाब से, उनके हिसाब से तो उन्होंने यहाँ पलटी करके माल दबा दिए। और जब मैं उनसे पूछा सर ये क्यों दबा दिए, तो बोले तेरा कुछ नहीं होता, तू गरीब है तो गरीब के जैसी रहो, तू मुंहजोरी करता है मेरे से, मैं अब तेरी सुनता नहीं हूँ, या तू अपना माल निकाल ले, मैंने दबा दिया हूँ, अब निकाल ले अपना माल। ऐसा बोल करके उन्होंने चले गए यहाँ से।
देखिए, सबसे पहले तो nagpur शहर में जी ट्वेंटी की आड़ में nagpur महानगर पालिका ने गरीबों का जीना दुश्वार करके रखा है। हम देख रहे हैं कि पूरे nagpur शहर के अंदर अतिक्रमण की जगह-जगह कार्रवाई चालू है, गरीबों को सताया जा रहा है, उनको कार्रवाई के नाम पे डराया धमकाया जा रहा है, गालियाँ दी जा रही है। और एक बहुत ही शर्मनाक घटना nagpur के सेमिनरी हिल्स परिसर वॉकर्स रोड पे देखने को मिली। हमारे साथ में हमारे राजेश जायसवाल जी हैं, जिनकी उम्र 40 साल है, शास्त्री नगर गिट्टी खदान के रहवासी है। बेचारे परिवार का पालन पोषण करने के लिए गन्ने के रस का ठेला लगाते हैं और दस-दस रुपए का गन्ने का रस बेचते हैं। दस-दस रुपए का गन्ने का रस बेच के अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। इनके यहाँ कल धरमपेठ जोन क्रमांक 2 के अधिकारी कर्मचारी गए और कार्रवाई करे, और कार्रवाई करने के बाद में इन्होंने उनके सामने गिड़गिड़ाया, इनके मतलब, अ, पत्नी ने उनके सामने गिड़गिड़ाया, हाथ पर जोड़े पैर पड़े कि भैया मेरा माल वापस दे दीजिए, आप मुझ पर कार्रवाई मत कीजिए, हम लोग बहुत गरीब हैं, हम लोग बहुत परेशान हैं, क्योंकि हर घर में दुख, बीमारी, लाचारी, स्कूल की फ़ीस, ट्यूशन की फ़ीस, काफ़ी सारे खर्चे लगे हुए हैं। उन्होंने गिड़गिड़ाया कि हमारा सामान वापस दे दीजिए, लेकिन एनएमसी के अधिकारी और कर्मचारियों के कान पे रू तक, अ, जू तक नहीं रहेंगी। उन्होंने उनको बोला कि हम ठीक है आपको 2 घंटे में माल देते हैं। ये 2 घंटे तक के अपनी बाइक से पीछे पीछे घूमे धरमपेठ जोन के अधिकारियों के। बारिश चालू थी, मूसलाधार बारिश में गीले हुए ये और इनकी पत्नी, उसमें इनको बुखार भी आया, रात में इन्होंने फ़ोन करा था तो इनकी तबीयत भी ख़राब हो चुकी थी वो पानी में भीगने से। 2 घंटे तक घूमने के बाद में एनएमसी के अधिकारियों ने इनका सामान जो जब्त था वो वापस नहीं दिया। कायदे के हिसाब से एनएमसी ने कार्रवाई करना चाहिए और कार्रवाई करके जो जब्ती सामान है वो देना चाहिए, लेकिन उन्होंने यहाँ पे गोविंद गोरखेड़े कॉम्प्लेक्स है जो मैदान है जहाँ पे हम खड़े हैं, ये मैदान में इनका पूरा गन्ने का जो सामान था जो इन्होंने 38,000 कुछ रुपए का खरीदा है, इनके पास में बिल भी है, बिल पे बाकायदा 38,000 कुछ रुपए का अमाउंट लिखा हुआ है। वो 38,000 कुछ रुपए का इन्होंने माल खरीदा था, वो माल पूरा उठाया एनएमसी वालों ने, माल उठा के यहाँ पे डंपिंग यार्ड में लाके फेंक दिया और उसके ऊपर जेसीबी बुलडोजर से मट्टी चला के जहाँ पे हम खड़े हैं यहाँ पे भी बहुत सारा सामान दबा हुआ है। एक इनका सिलेंडर भी यहाँ पे दबा हुआ है मट्टी के अंदर जो दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पे ठेले पड़े हुए हैं इनके जिस पे वो दुकान लगाया करते थे, वो भी सामान मट्टी में मिला दिया और मट्टी में मिलाने के बाद में एनएमसी के अधिकारी यहाँ से निकल गए।
जहां जूस विक्रेता का सामान फेंका गया उस जगह पर कुछ लोगों ने प्रदर्शन करते हुए नारेबाजी की और मनपा द्वारा की गई इस कार्रवाई का विरोध किया। लोगों का कहना है कि शहर में जी ट्वेंटी की आड़ में प्रशासन द्वारा गरीबों का जीना हराम किया जा रहा है। शहर भर में जगह-जगह प्रशासन द्वारा अतिक्रमण को हटाकर गरीबों को परेशान किया जा रहा है। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।